Hello friends, welcome to my channel. चलिए देखते हैं मंडे के लिए हमें ट्रेड प्लान किस तरह करना है bank nifty में। हमें bank nifty क्या कर रहा क्या कर रहा है, यहाँ पे दो दिन से bank nifty हाई रेंट पे होल्ड कर रहा है, तो bank nifty में सेलिंग आ सकता है या bank nifty में बाइंग प्रेशर ज़्यादा है, हमें यहाँ पे देखना है। तो हमें चलिए देखते हैं, हम पहले वीकली चार्ट थोड़ा सा देखते हैं वीकली चार्ट हमें क्या कह रहा है। तो वीकली चार्ट में आप देखेंगे, वीकली चार्ट में आपको पता चलेगा कंटिन्यूसली प्राइस जो है एक चैनल में अटक रहा था, जो चैनल से बाहर आके क्लोज दिया है। मतलब वीकली चार्ट पे जो bank nifty है, है हम यहाँ पे हमें बुलिश स्ट्रक्चर में क्लोज होता हुआ दिख रहा है। अगर डेली चार्ट में देख लिया तो यही चैनल जो है, अगर हमें छोटा चार्ट कर दिया तो हमें पता चल जाएगा कि इस चैनल में bank Nifty continuously upper end पे रेजिस्टेंस ले रहा है और सेलिंग के लिए आए, और इस ट्रेंड लाइन के डाउन साइड पे आता है तो यहाँ पे सपोर्ट लेकर ऊपर की साइड जाता है। तो कंटिन्यूसली आप देख रहे हैं इस चैनल में प्राइस अटक रहा है और वॉलेटिलिटी प्राइस में बढ़ रहा है, लेकिन धीरे धीरे क्या कर रहा है, जो इसका जो लो है वो अप साइड पे शिफ्ट करते हुए ऊपर जा रहा है। मतलब ये इंडिकेशन क्या कर रहा है कि अगर नीचे का लो ऊपर के साइड शिफ्ट कर रहा है तो प्राइस ऊपर जाने के लिए तैयार है, तो ऐसा हमें दिख रहा है। अगर एक एक कैंडल इलेक्शन डेज के पहले एक दिन एक कैंडल बनी तो इसको इग्नोर कर दिया तो आप देखेंगे तो ये दूसरे वाले दिन के रिजल्ट के दिन जो एक कैंडल बनी थी वो इस जोन के नीचे तो आ गई थी, लेकिन वो तुरंत जाके जोन के अंदर एक बाइंग प्रेशर में कन्वर्ट हुई हमें देखने को मिला। तो अब आप देख रहे हैं कि एक प्राइस इस एरिया में होल्ड करके प्राइस में एक ब्रेकआउट देके प्राइस इस जो चैनल है चैनल के ऊपर होल्ड कर रहा है। मतलब अगर प्राइस और एक दो दिन या जगह पे होल्ड करता है और ये ट्रेंड लाइन को और अच्छा खासा सपोर्ट लेके एक हमें ट्रायंगल जैसा पैटर्न इधर फॉर्म होता हुआ दिखेगा, या मंडे को हमें fifty two thousand double one level upside को ब्रेक करके करते हुए मिलेगा, या fifty two thousand fifty level upside को ब्रेक करते हुए दिखेगा, तो प्राइस में एक अपसाइड का एक अच्छा खासा मोमेंट हमें देखने को मिल सकता है। हो सकता है वो मोमेंट हमें पहला जो मोमेंट होगा fifty two thousand three hundred thirty three, next moment रहेगा fifty two thousand four hundred forty four और थर्ड मोमेंट जो रहेगा fifty thousand two hundred triple five के आसपास हमें ये bank nifty जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं हमें मंडे के लिए इंट्राडे में ट्रेड प्लान किस तरह करना है। तो चलिए देखते हैं फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम हम इंट्राडे के लिए यूज़ करते हैं। तो फिफ्टीन मिनट में चार्ट में हमें चार्ट क्या बता रहा है, देखो चार्ट कंटिन्यूस बुलिश स्ट्रक्चर पे ऊपर जा रहा है। तो ऊपर जाते समय प्राइस क्या कर रहा है, ऊपर रेजिस्टेंस ले रहा है और नीचे हेड इस एरिया में सेलिंग दिखा रहा है। यहाँ पे ओपन होता है हाई के अंदर और एक सेलिंग प्रेशर हमें नीचे की तरफ दिखा रहा है। और इधर क्या कर रहा है, जहाँ से एक बायर रेजिस्टेंस ले रहे थे वो रेजिस्टेंस ब्रेक करके प्राइस ऊपर गया था एक्सपायरी दिन, तो हमें एक प्राइस में मूवमेंट मिला जहाँ पे आपने देखा 140 का प्रीमियम सेवन ट्वेंटी तक अपसाइड को मूवमेंट करता हुआ आपको देखने को मिला। लेकिन यहाँ पे क्या कर रहा है प्राइस, इस वॉलेटिलिटी में होल्ड करते हुए हमें देखने को मिल रहा है। अगर प्राइस मंडे को 52,000 के नीचे ओपन होता है, मतलब मोटा मोटी अगर प्राइस को हम fifty one thousand eight fifty two fifty two thousand के बीच में ओपन होता है, एक दो घंटा यहाँ पे कंसल्टेट करने के बाद अगर प्राइस fifty two thousand fifty या fifty two thousand double one level upside को ब्रेक करता है, ऊपर प्राइस होल्ड करता है, तो हमें प्राइस में एक वन डायरेक्शनली मूवमेंट अपसाइड को देखने को मिलेगा। अगर ये मूवमेंट हमें ट्यूसडे वेडनेसडे को मिलता है तो बहुत ज़्यादा हमें रिटर्न इस ब्रेकआउट पे मिल जाएगा। अगर ये प्राइस मंडे को मिलता है तो वो ज़्यादा प्रीमियम नहीं बढ़ेगा जितना ट्यूसडे को और वेडनेसडे को आ, हमें टारगेट मिलेंगे। तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा मंडे है, थोड़ा सा टू डेज़ के बाद मार्केट ओपन हो रहा है तो थोड़ा सा प्रीमियम डिके उधर हो सकते हैं, तो थोड़े से हमें पाँच दस पच्चीस मिनट यहाँ पे रुक कर थोड़ा सा वेट करना है और प्राइस में ट्रेड प्लान करना है। अगर price fifty two thousand double one level upside break करते हुए दिख गया, ऊपर दो तीन चार टिक मार गया, तो ऊपर हमें एक अच्छा खासा प्राइस में मूवमेंट होता हुआ दिखने को मिल सकता है। तो दूसरा मूवमेंट क्या हो सकता है, अगर प्राइस गैप डाउन ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है तो इस यहाँ पे क्या हो रहा है, प्राइस इस तरफ इस एरिया में सपोर्ट ले रहा है। अगर प्राइस यहाँ पे रुक रुक के fifty one thousand two hundred twenty two level down side break down करता है तो प्राइस में हमें 51,000 के पास प्राइस 51,055 के पास प्राइस नीचे जाता हुआ हमें दिखेगा। हर एक डाउन पॉइंट पे हमें एक बायर्स एक्टिवेट होते हुए दिखेंगे, क्योंकि मार्केट एक बुलिश स्ट्रक्चर में है। तो मार्केट जब भी नीचे जाएगा इतना तेज नहीं जाएगा, क्योंकि उधर हर एक पॉइंट पे बायर्स उसको बाय करने के लिए बैठे होंगे। अगर प्राइस fifty one thousand fifty five अगर नीचे ब्रेक कर देता है तो प्राइस हमें fifty thousand six hundred sixty six एक प्राइस के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें मिल जाएगा। अगर fifty thousand six hundred sixty six के नीचे प्राइस क्लोज कर देता है क्लोजिंग बेसिस पे, तो प्राइस में हमें तो निगेटिव प्राइस जो है, ये बुल ट्रेंड जो है यहाँ पे थोड़ा सा निगेटिव में कन्वर्ट होता हुआ हमें देखने को मिल सकता है। तो नीचे की तरफ हमें fifty thousand six hundred sixty six एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और दूसरा जो सपोर्ट है fifty one thousand fifty five और जो यहाँ पे अगर fifty one thousand two hundred twenty two जो प्राइस अगर प्राइस ब्रेकडाउन करता है तो प्राइस में थोड़ा सा डाउन साइड का सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। देखो थोड़ा सा मेरा जो लैंग्वेज है हमारा मराठी है और मैं हिंदी में कंटेंट ट्राई कर रहा हूँ, तो अगर आपको ये कंटेंट समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलो। चैनल की लिंक अपने फ्रेंड्स में भेज सकते हो। यहाँ पे मैंने हर दिन लाइव ट्रेड करते हुए आपको दिखाया है, हर दिन प्रॉफिट कैसा हो सकता है, लॉस को किस तरह मैनेज करना है, लाइव स्ट्रीमिंग में जिस तरह हम प्राइस एक्शन रीड करते हैं उस तरह सिमिलरली प्राइस चार्ट पे किस तरह मूव करता है, रेजिस्टेंस क्या होता है, सपोर्ट क्या होता है, वो सभी हम डिस्कशन इस लाइव स्ट्रीम में कर देते हैं। तो अगर आपको चैनल का वीडियो कंटेंट अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन क्लिक करना मत भूलना। अगर आपको फ्री क्लासेस ज्वाइन करना है तो अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के साथ आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और हमारे फ्री लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। अगर मार्केट 52,000 के पास रुकता है तो हमें एक अच्छा खासा मूवमेंट मिलेगा। अगर मार्केट बीच में ओपन होता है तो थोड़ी देर हमें ट्रेड नहीं करना है, जब तक अपर के एंड के लिए हमें ये रेजिस्टेंस है, डाउन डाउन साइड पे यही सपोर्ट है। तो जब तक इस रेंज में प्राइस काम करता हुआ हमें दिखेगा तब तक हमें एक अच्छा खासा ट्रेड नहीं लेना है। अगर प्राइस ये एरिया अपसाइड ब्रेकआउट करता है तो हमारी क्वांटिटी अपसाइड ओपन हो जाएगी, हम अपसाइड के लिए अच्छा सा एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक एंड शेयर करना मत भूलना फ्रेंड। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.